हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। बात करते हैं साइप्रस कॉन्फिडेंशियल्स की, यानी कि साइप्रस का पासपोर्ट लेकर किस तरह से खेल किए जाते हैं, किस तरह से टैक्स चोरी की जाती है, किस तरह से बड़े-बड़े लोन लिए जाते हैं एंड किस तरह से बैंकों को बर्बाद किया जाता है। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ये काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। कुछ टाइम पहले साइप्रस गवर्नमेंट ने एक स्कीम निकाली थी, वहां पर इन्होंने बोला था आप साइप्रस में दो मिलियन यूरोज की प्रॉपर्टी खरीदिए, दो मिलियन गवर्नमेंट को डोनेट कीजिए एंड इसके बदले में गवर्नमेंट आपको अपनी सिटीजनशिप दे देगी, आपको अपना पासपोर्ट दे देगी, जिसको हम बोलते हैं साइप्रस का गोल्डन पासपोर्ट। आप तीन लाख यूरोज और इन्वेस्ट करो एंड अपने पेरेंट्स को भी ले जाओ। एंड आज की डेट में एक यूरो है अप्रोक्सीमेटली नाइन्टी रुपीज का, यानी कि बीस पच्चीस करोड़ रुपए देकर आप इंडियन सिटीजनशिप छोड़ सकते हैं एंड साइप्रस की सिटीजनशिप ले सकते हैं। अब इसका बेनिफिट क्या होता है? सपोज आप India में बिजनेस कर रहे हैं, अगर आपने कोई भी हैंकी पैंकी की तो किसी भी time police, income tax, GST वाले, ईडी, सीबीआई आपके यहाँ पर आएंगे एंड आपको उल्टा टांग कर ले जाएंगे। या फिर सपोज आपने कोई हैंकी पैंकी नहीं भी की, आपने सब कुछ ठीक ठीक किया, still police, CBI, ED, income tax, GST ये लोग आएंगे एंड आपको उल्टा टांग कर ले जाएंगे। आप बाद में लड़ते रहो, आपका ही टाइम वेस्ट होगा। ऑन दी अदर हैंड, अगर आप India के सिटीजन है ही नहीं, आप India के नागरिक ही नहीं है एंड आप India में भी नहीं रहते, उस केस में जो ये अथॉरिटीज हैं, डिफरेंट डिफरेंट अथॉरिटीज हैं, वो आपके ऊपर हाथ डालने से पहले दस बार सोचेंगी, बिकॉज अब उनको ये सब कुछ करना इतना इजी नहीं होगा। तो लोगों को लगता है यार यहाँ पर रह के बिजनेस करने का क्या फायदा है, एक काम करता हूँ ना, मैं दूसरी कंट्री की सिटीजनशिप ले लेता हूँ। एंड जो साइप्रस है ये यूरोपियन यूनियन का मेंबर है, मतलब अगर आपके पास साइप्रस का पासपोर्ट है तो आप अप्रोक्सीमेटली 175 कंट्रीज में वीजा फ्री ट्रैवल कर सकते हो। आपको क्वालिटी हेल्थ केयर मिलेगा, आपको क्वालिटी लाइफ मिलेगी एंड आपको बेस्ट लीगल एनवायरनमेंट मिलेगा। अब मैं आपकी नॉलेज के लिए बता दूं दैट जो ये साइप्रस है ये टैक्स हेवन तो बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर कॉर्पोरेट इनकम टैक्स है, यहाँ पर पर्सनल इनकम टैक्स है एंड जैसे India में जीएसटी है वहां पर भी है। बट गवर्नमेंट कुछ कुछ स्कीम्स निकालती हैं, इनकम टैक्स में कुछ प्रोविजंस करते हैं जिसके थ्रू बाहर के लोगों को वहां पर बिजनेस करना काफी इजी हो जाता है एंड टैक्स भी नहीं देना होता है। India में भी इस तरह के प्रोविजंस होते हैं। नाउ अब बात करते हैं ये सारे खेल कैसे होते हैं। मैं अपना खुद का एग्जाम्पल लेता हूं, एग्जाम्पल लेता हूं, रियलिटी नहीं है। सपोज मैं India का बिजनेसमैन हूं एंड India में बिजनेस करता हूं। मेरे साल का प्रॉफिट एंड लॉस कुछ इस तरह से बनता है, सौ रुपए की सेल होती है, पचास रुपए के खर्चे होते हैं एंड पचास रुपए मेरा प्रॉफिट होता है, जिसमें मैं तीस परसेंट के हिसाब से पंद्रह रुपए टैक्स जमा कर देता हूं। तो पंद्रह रुपए गवर्नमेंट को दे देता हूं, मेरे पास पैंतीस रुपए बचते हैं एंड हर साल ऐसा चलता रहता है। बट मुझे ये स्कीम पता चली, अब मैंने क्या किया, अब मैंने India की सिटीजनशिप छोड़ दी, साइप्रस की सिटीजनशिप ले ली एंड वहां पर एक कंपनी बना ली। बिजनेस अभी भी मैं India में कर रहा हूं। अब मैंने क्या किया, सपोज जो मेरे पहले पचास रुपए के एक्सपेंसेस थे, क्या था मेरा, सौ रुपए की रेवेन्यू थी, पचास रुपए के खर्चे थे, पचास रुपए प्रॉफिट होता था एंड पंद्रह रुपए मैं गवर्नमेंट को दे देता था। अब मैंने क्या किया, सपोज मैं एक सामान खरीदता हूं एंड वो सामान मुझे नॉर्मल कोर्स में दस रुपए का पड़ता है। अब मैंने क्या किया, अब वो जो सामान मैं दस रुपए में खरीदता था, मेरी साइप्रस वाली कंपनी उसी सामान को खरीदेगी दस रुपए में, एंड जो मेरी India वाली कंपनी है उसी सामान को साइप्रस वाली कंपनी से खरीदेगी साठ रुपए में। इससे मैंने क्या किया, अब क्या हुआ मेरे साथ, अब जो मेरी सौ रुपए की रेवेन्यू थी वो सौ रुपए ही है, एंड जो मेरे खर्चे हैं वो अब कितने हुए, अब वो मेरे खर्चे सौ रुपए के हो गए। मतलब अब प्रॉफिट मेरा जीरो हो गया, गवर्नमेंट को मुझे कोई टैक्स नहीं देना। जो मैं पहले पंद्रह रुपए देता था अब मुझे वो पंद्रह रुपए भी नहीं देने। That means मैंने पूरा का पूरा टैक्स गायब कर दिया, जीरो कर दिया इंडियन बुक्स में। ये एक क्लासिक एग्जांपल है टैक्स चोरी का। साइप्रस की सिटीजनशिप लेकर मैंने किस तरह से टैक्स चोरी की। दूसरा एग्जांपल है बैंक लोन्स का। ये बड़े-बड़े बैंक लोन्स किस तरह से लिए जाते हैं। अब बिजनेस तो मेरा सारा India में है, मुझे एक प्लांट लगाना है एंड प्लांट मुझे पड़ने वाला है एक हजार रुपए का। मैं बैंक के पास गया, मैंने बोला सर मुझे ये प्लांट लगाना है, एक हजार रुपए की कॉस्ट पड़ेगी, तो आप एक काम करो मुझे एक हजार रुपए का लोन दे दो। बैंक ऐसा कभी भी नहीं करेगा, बैंक मुझे एक हजार रुपए का लोन तो बिल्कुल नहीं देगा। बैंक क्या बोलेगा, बैंक बोलेगा यार मैं आपको लोन तो दे दूंगा लेकिन एक हजार रुपए का नहीं दूंगा, आप अपनी जेब से भी तो कुछ पैसे लगाओ, आप एक काम करो आधे पैसे लगाओ। अब मुझे लगा यार पांच सौ रुपए मैं कहां से लाऊं। मैंने क्या किया, मैंने अगेन साइप्रस वाली कंपनी को बोला कि यार जो India में हमें वो एक हजार रुपए का प्लांट लगाना था, एक काम करो उस प्लांट को आप खरीद लो एक हजार रुपए में एंड बाद में उसी प्लांट को मैं आपसे दो हजार रुपए में खरीद लूंगा। अब क्या हुआ, साइप्रस वाली कंपनी ने मुझे दो हजार रुपए का बिल दे दिया। वो दो हजार रुपए का बिल ले जाकर मैं बैंक के पास गया एंड बैंक ने फटाक से पचास परसेंट यानी कि एक हजार रुपए का लोन मुझे दे दिया। प्लांट की वैल्यू बढ़ाई, India में उसके बदले लोन ले लिया। अब इससे क्या हुआ, इससे बैंक जो पहले मुझे लोन नहीं दे रहा था, बैंक ने हंसकर मुझे लोन दे दिया। तीसरा एग्जांपल है इस तरह का अरेंजमेंट करके बैंक को किस तरह से बर्बाद किया जाता है, कैसे लोग पैसे लेकर भागते हैं। अगेन मेरा India में एक बिजनेस है, बहुत अच्छा चल रहा है एंड मैंने वहां से बैंक से पांच हजार रुपए का लोन लिया है। अब मैंने ये सारा अरेंजमेंट किया एंड मैं क्या करता रहा, हर साल मेरा जो भी प्रॉफिट होता था मैं ओवर इनवॉइसिंग करवा कर साइप्रस की कंपनी से इनवॉइसिंग करवा करवा कर वो सारा का सारा प्रॉफिट मैं साइप्रस में ट्रांसफर कर देता था। तो India में क्या हुआ, India में मेरे पास कोई प्रॉफिट नहीं बचा, कोई पैसे नहीं बचे एंड जब बैंक को लोन करने की बारी आई तो उस टाइम मुझे पैसे देने के लिए होंगे ही नहीं, तो बैंक मुझसे कैसे पैसे रिकवर करेगा। माइंडेड, कोई भी बैंक कॉर्पोरेट से लोन इजीली तो रिकवर बिल्कुल भी नहीं कर पाता। हाँ, बैंक आपके और मेरे जैसे लोगों से लोन इजीली रिकवर कर लेता है, उनको बार बार कॉल करता है, उनकी बेइज्जती करता है, उनके यहाँ पर अपने रिकवरी एजेंट्स भेजता है। ऐसा कॉर्पोरेट के केस में नहीं होता।
वो एक केस डाल देंगे, बैंक उस केस को लड़ता रहेगा। एंड बाद में क्या होगा, बाद में वो कंपनी इंसॉल्वेंट हो जाएगी। जो बैंक ने पांच हजार करोड़ का लोन दिया होगा वो कंपनी बिकेगी पचास करोड़ में, एंड पांच हजार के बदले में बैंक को अगर पचास करोड़ रुपए मिलते हैं तो वो कौन सी बड़ी बात है। एक और गेम होता है एफ I I's वाला। मैंने नॉर्मली क्या किया था, जितना मेरा प्रॉफिट होता था मैं साइप्रस में ट्रांसफर कर देता था, मैं वहां पर पेमेंट भी कर देता था, तो वहां पर बेसिकली मेरे पैसे इकट्ठे होते रहते थे। अब बिजनेस तो मैं India में कर रहा हूं ना, मुझे India में पैसे चाहिए, तो अब मैं क्या करता हूं, जो मेरी साइप्रस वाली कंपनी होती है उससे मैं India में इन्वेस्ट करवाता हूं, India के अपनी कंपनी के शेयर्स खरीदवाता हूं, जिससे मेरे शेयर्स की वैल्यू बढ़ती है। इसको हम बोलते हैं शेयर्स की प्राइस को बढ़ाना, एफ I Is की फॉर्म में इन्वेस्ट करवा के अपने शेयर्स की प्राइस को बढ़वाना। अब आपको समझ में आया होगा that Cyprus confidential actually में क्या है, किस तरह से लोग बाहर कंपनियां बनाकर अपनी सिटीजनशिप India में छोड़कर बाहर की सिटीजनशिप लेकर ये बड़े-बड़े खेल करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो इसे लाइक शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.